Aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh छह महीने बाद Tihar jail से रिहा हो गए हैं। Jail से बाहर निकलते ही कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया, तो वहीं Sanjay Singh ने तिहाड़ से निकलने के बाद कहा कि ये जश्न मनाने का वक्त नहीं है, ये संघर्ष का समय है। आने वाले समय में सारे नेता jail से बाहर निकलेंगे। बता दें कि दो अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली आबकारी नीति मामले में उन्हें जमानत दे दी थी। शीर्ष अदालत के आदेश के अनुरूप Sanjay Singh सभी कानूनी प्रक्रियाओं को पूरा करने के बाद Tihar jail से रिहा हो गए।
पार्टी के सबसे बड़ा नेता अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन को इन jail की सलाखों के पीछे रखा गया है। मुझे पूरा भरोसा है कि jail के ताले टूटेंगे।
देखिए, ये सत्य की विजय है। पिछले दो साल से बार बार झूठे आरोप लगाए गए भारतीय जनता पार्टी द्वारा, ई डी द्वारा, सी बी आई द्वारा, सैकड़ों अफसर लगाए गए, हजारों रेड हुए, लेकिन एक रुपए का भ्रष्टाचार नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट ने भी कल कहा कि मनी ट्रेल कहां है, अगर एक पैसा नहीं मिला है, एक रुपया नहीं मिला है तो सारे आरोप झूठे हैं। और ई डी को अपनी बेल की ऑपोजिशन को वापस लेना पड़ा और ई डी को कहना पड़ा कि हम बेल का ऑपोजिशन नहीं करते हैं। अब aam aadmi party के कार्यकर्ता उम्मीद से भरे हुए हैं, तानाशाही के खिलाफ इस लड़ाई में उम्मीद के साथ लगे। ये जश्न का माहौल नहीं है, ये संघर्ष का माहौल है। जब तक हमारे पार्टी के बाकी नेता, हमारे बाकी साथी jail से नहीं निकलते हैं, जैसे अरविंद केजरीवाल जी jail से नहीं निकलते, मनीष सिसोदिया जी jail से नहीं निकलते, सत्येंद्र जैन जी jail से नहीं निकलते, विजय नायर जी jail से नहीं निकलते, तब तक ये संघर्ष जारी जारी रहेगा। जब सब लोग आ जाएंगे तब जश्न ही जश्न।